नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं tata Safari 2021 कैसी ये गाड़ी दिखने में है। रिसेंटली टाटा ने इसके प्राइसिंग अनाउंस किए हैं और ये वाला जो वेरिएंट है ये एक्जेड प्लस ऑटोमेटिक वेरिएंट है। इसकी प्राइस है इक्कीस लाख पच्चीस हज़ार। इतने पैसों में टाटा क्या ऑफर करता है देख लेते हैं हम फटाफट। सो, इस तरीके की कुछ आपको एक ही यूनिट में फॉग लैंप, हेडलैम्प और हाई बीम लो बीम सब देखने को मिल जाता है। नीचे कुछ इस तरीके की ग्रिल है और ऊपर भी आपको कुछ कुछ हैरियर जैसी ग्रिल देखने को मिल जाएगी, लेकिन हैरियर की ग्रिल थोड़ी सी इससे डिफरेंट है। ऊपर की तरफ आप ये जो डी आर एल्स देख पा रहे हैं, ये डी आर एल कम इंडिकेटर का काम करते हैं। जब आप इंडिकेटर यूज़ करेंगे इंडिकेटर बन जाएंगे, डी आर एल यूज़ करेंगे डी आर एल। और कुछ इस तरीके का आपको इसमें पूरा लंबा चौड़ा बोनट देखने को मिलता है और ये कुछ ब्लैक फिनिश में आपको ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाता है। सो, आधी गाड़ी तो आपको कुछ कुछ हैरियर के जैसी देखने को मिल जाती है, लेकिन पीछे की तरफ आप जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पर आपको फील होने लगता है कि भाई ये सफारी है, हैरियर नहीं है। तो नीचे की तरफ अगर हम देखें, नीचे की तरफ आपको टायर देखने को मिल जाते हैं जिनकी साइज़ 18 इंच की है और जो एलॉय है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं और जो बॉडी टू टायर रेशियो है वो भी काफ़ी सही है, मतलब कि गाड़ी थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग के लिए कैपेबल है। पीछे की तरफ हमको कुछ इस तरीके के कॉर्नर देखने को मिल जाते हैं और ऊपर की तरफ आप टेल लैंप देख सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने में सुंदर लग रहे हैं और थोड़ी थोड़ी ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर आपको रिवर्स लाइट भी देखने को मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आपको ये जो ड्यूअल एग्जॉस्ट देखने को मिल रहे हैं, एक्चुअल में ये डमी है, यहाँ पर ये सिंगल ही एग्जॉस्ट देखने को मिलता है और ये केवल दिखाने के लिए है डबल। पीछे की अगर हम बात करें तो लगे हाथ स्टेपनी की भी बात कर लेते हैं। आपको गाड़ी के नीचे कुछ इस तरीके से स्टेपनी लटकी हुई मिल जाएगी। अब इस वाले वेरिएंट में इसका साइज़ क्या है I don't know, मैं प्रॉपर तरीके से देख नहीं पाया। और पीछे की तरफ आपको दो पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि अब हर गाड़ी में मैंडेटरी हैं। सो पीछे की तरफ से इस गाड़ी का कुछ ऐसा लुक निकल के आता है, ऊपर से पतली और नीचे से आपको चौड़ी देखने को मिल जाती है। और टाटा के लोगों के साइड में आपको पार्किंग कैमरा लगा हुआ भी दिख जाएगा। सो जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाली गाड़ी टॉप वेरिएंट है। सो टॉप वेरिएंट में आपको रियर डिफॉगर, रियर वाइपर जैसे तमाम फीचर देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि टाटा अपनी नेक्सॉन, हैरियर हर गाड़ी में कुछ ना कुछ लोगो बना हुआ देता है, इस वाली गाड़ी में भी यहाँ पर शेर, कुत्ता, बिल्ली सब कुछ बना हुआ है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है पीछे की तरफ से। अब हम खोल लेते हैं इस गाड़ी का बूट। बूट ओपन करते ही आप पहली चीज़ जो नोटिस करेंगे वो ये कि जब आप सिक्स्थ और सेवन सीट को यूज़ कर रहे हो तब इस वाली गाड़ी में यहाँ पर बिल्कुल भी स्पेस नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पैनल गैप्स हैं उन्हें भी काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज किया है टाटा ने। अब हम गिरा लेते हैं इन सीट्स को और फिर देखते हैं कि इस वाली गाड़ी में आपको कितना बूट स्पेस देखने को मिलता है। कुछ इस तरीके के हुक आपको यहीं पर पीछे की तरफ सीट में देखने को मिल जाते हैं और ये काफ़ी ईजीली डाउन हो जाती है। और जब आप इन्हें एक बार डाउन कर देंगे और फिर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो बूट स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, बेहतरीन आप पूरे घर भर का सामान अपना रख सकते हैं जितने लोग गाड़ी में ट्रेवल करें। और पीछे की सीट पे हम यहाँ पर लगे हाथ देख लेते हैं तो यहाँ पर आपको ब्लोवर्स के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। और दूसरी तरफ आप देखें तो यहाँ पर आपको बॉटल होल्डर और पाँच वोल्ट के आउटपुट देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप मोबाइल वगैरह आप अपना आराम से पीछे की सीट पर बैठे-बैठे चार्ज कर सकते हैं। सो अब हम इन सीट को वापस से कर लेते हैं ऊपर। हालांकि हमने पूरी तरीके से इसे नीचे नहीं गिरा पाए क्योंकि जो आगे की सीट्स हैं वो पीछे की तरफ पूरी की पूरी खिंची हुई हैं। अब हमने कर दिया है सीट्स को ऊपर और अब हम बंद कर लेते हैं अपना टेलगेट। और टेलगेट को बंद करने के बाद आप एक बार और देखें जो गाड़ी की लुक है पीछे की तरफ से कैसी है। और यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। और जो इसकी रूफ है ये ब्लैक कलर में थी थोड़ी-थोड़ी। और जो आपको पीछे की तरफ यहाँ पर सफारी की बैजिंग वो भी क्रोम में देखने को मिल जाती है। कुछ ऐसी है tata Safari 2021 की साइड लुक। और अब यहाँ पर मैं आप देख सकते हैं कि जो डोर हैंडल्स हैं उन्हें खोल के और बंद करके देखा, मैंने सोचा यहाँ पर थर्ड साउंड जो है वो कैसी आती है। सो अपनी टियागो और नेक्सोन के बराबर जो थर्ड साउंड का जो फील है वो इस वाली गाड़ी में मुझे नहीं मिला। कहीं ना कहीं थोड़े से सॉफ्ट साउंड जो है वो यहाँ पर लगती है। अब इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी कैसी है वो तो क्रैश टेस्ट के रिजल्ट आने के बाद ही हमें पता चलेगा। अब बढ़ते हैं हम Tata Safari के interior की तरफ। तो कुछ इस तरीके के आपको डोर पैनल्स देखने को मिल जाते हैं डुअल टोन में, वाइट एंड ब्लैक कलर्स में। और यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट मटेरियल का यूज़ किया गया है। और ये कुछ ओ आर वी एम्स हैं Tata Safari के। और अब मैं गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका हूँ। ड्राइविंग सीट पर बैठने के बाद काफ़ी अच्छी फीलिंग आ रही है। और इस वाली गाड़ी में आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने को नहीं मिलता है, बाकी आना तो चाहिए। और यहाँ पर आपको ये इंफोटेनमेंट सिस्टम और एम I D से रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। और दूसरी तरफ आपको क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड कंट्रोल प्लस आपको स्टार्ट स्टॉप बटन भी दिख ही रहा होगा। यहाँ पर लेफ्ट में आपको कुछ इस तरीके से हेडलाइट्स के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और राइट में आपको यहाँ पर वाइपर्स के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि सारी टाटा की कार्स में आपको देखने को मिलता ही होगा। नीचे की तरफ में आपको लेग स्पेस बताऊं तो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। कहीं पर मेरे पैर कहीं से कहीं तक अड़ नहीं रहे हो, जैसा कि आपने क्लच देख ही लिया होगा, क्लच नहीं है मतलब कि ये गाड़ी ऑटोमेटिक है। यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा स्पेस देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप अपनी गाड़ी को स्पोर्ट्स, नॉर्मल और सिटी मोड में चेंज कर सकते हैं। कुछ इस तरीके का इस गाड़ी का गियर लीवर है और पकड़ने में काफ़ी अच्छी फीलिंग आ रही है। और फिलहाल तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है इसे कैसे चेंज करना है, क्योंकि भगवान जाने इस शोरूम में अगर कम ज़्यादा हो गया तो अच्छा नहीं लगेगा। बाकी यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं और गियर लीवर के पीछे आपको यहाँ पर ग्लास होल्डर भी देखने को मिल जाता है। कुछ ओवरऑल यहाँ पर इतने सारे कंट्रोल हैं कि एक एक को अभी एक्सप्लेन करने जाऊँगा तो video काफ़ी ज़्यादा लंबी बन जाएगी। और यहाँ पर एज it is Tata का बहुत ही फेमस हारमन का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है और इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। अब हम ऑन कर लेते हैं Tata Safari की एम I D और यहाँ पर एम I D जैसे ही ऑन होती है कुछ इस तरीके से आपको welcome feature देखने को मिलता है। और मुझे पूरी की पूरी यहाँ पर ये चीज़ हैरियर की कॉपी देखने को लग रही है। बाकी ओवरऑल कुछ इस तरीके का आपको डैशबोर्ड देखने को मिलता है और यहाँ पर ब्लैक वुडन फिनिश दी हुई है और ये कुछ इस गाड़ी का ग्लव बॉक्स है जो कि इल्यूमिनेटेड है और कूल्ड भी है और काफ़ी अच्छा डिसेंट सा आपको इसके अंदर स्पेस देखने को मिल जाता है।
दिखा देना ये चाबी है ग्लव बॉक्स खोलो। कूल्ड है क्या? हाँ थोड़ा सा ठंडा है इसमें।
और यहाँ पर रवि अभी गाड़ी की चाबी से खेल रहा है।
ये चाबी है देखो।
सो इससे चाबी लेके मैं आपको भी दिखा देता हूँ कि गाड़ी की चाबी आपको कैसी देखने को मिलती है। सो इस वाली चाबी में आपको टाटा की बाकी गाड़ियों की तरह ही lock, unlock, follow me, headlamp और बूट ओपन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आप चाबी को रख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। और यहाँ पर वाइट अपहोल्स्ट्री में आपको हेडरेस्ट देखने को मिल जाता है और इसके नीचे जो स्पेस है ये काफ़ी ज़्यादा डीप है और स्पेस के साथ साथ आप यहाँ पे फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। 12 वोल्ट का आउटपुट दिया हुआ है, साथ ही साथ दो यूएसबी के आउटपुट भी दिए हुए हैं। ओवरऑल कुछ इस तरीके का आपको गाड़ी का interior देखने को मिलता है और यह यहाँ पर ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक डिमिंग आपको I R V AIIMS देखने को मिल जाते हैं और कुछ इस तरीके के इस गाड़ी के सनवाइज़र आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, डिसेंट है। यहाँ पर आपको केबिन लाइट्स देखने को मिल जाती है जो कि आप चाहें अपनी साइड से यूज़ कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर सनरूफ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, इससे आप आप सनरूफ को बंद या चालू कर सकते हैं। वैसे इंडिया में सनरूफ वाला फीचर कोई ख़ास ज़्यादा यूज़फुल नहीं है।
सनरूफ ही है रे।
और ऊपर की तरफ यहाँ पर हमें इनिशियली समझ में आ ही नहीं रहा था कि इसे कैसे ओपन करना है।
पीछे जाते हैं।
अब हम आ चुके हैं गाड़ी के पीछे की तरफ और पीछे की तरफ आपको डोर्स में कुछ इस तरीके की एक रेड लाइट देखने को मिल जाती है और काफ़ी अच्छे बोतल होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर आप एक एक लीटर की बोतल्स रख सकते हैं। इस तरीके की वाइट फिनिश में आपको सीट्स देखने को मिल जाती है। देखने में तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है, लेकिन यहाँ पर गंदे होने का काफ़ी ज़्यादा खतरा है। और यहाँ पर आगे वाले हेडरेस्ट की पीछे की साइड आपको स्पेस देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप मोबाइल फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। और अगेन यहाँ पर हल्का हल्का बम्प इस वाली गाड़ी में भी मुझे देखने को मिल रहा है।
खुल जाएगा।
अब हम देख लेते हैं इस गाड़ी का रियर सीट स्पेस। तो मेरी हाइट कुछ पाँच फीट के आसपास है और यहाँ पर जिस हिसाब से हेडरूम है ये तो काफ़ी ज़्यादा है और जो लेग रूम है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी तरीके से देखने को मिल रहा है। कहीं से कहीं तक मेरे पैर टच नहीं हो रहे हैं। आगे वाली जो सीट है वो मेरे ड्राइविंग पोस्चर के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है और पीछे से कुछ इस तरीके का दिखता है आपको Tata Safari का interior. और यहाँ पर जो डोर हैंडल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे थिक और मजबूत से लगते हैं और यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट जो चीज़ है वो देखने को मिल जाती है। बाकी ये कुछ इस तरीके से आपको सनरूफ के कंट्रोल ऊपर की तरफ देखने को मिल जाते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, इस वाली गाड़ी में आपको पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए भी कंफर्ट का पूरा पूरा ध्यान रखा गया है। उनके लिए भी आपको हैंड रेस्ट देखने को मिल जाता है, जब बीच में कोई बैठा ना हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और विथ पार्टी फीचर जैसा कि आप समझ गए होंगे बिल्कुल देखने को मिलता है। और जब मेरी सीट अगर पीछे की तरफ पूरी खिंची हुई हो और जो सबसे पीछे वाली रो है वहाँ पर आपको लेग रूम जो है बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता, ये थोड़ा सा लगा, लेकिन लेकिन पीछे वाली रो में भी आपको एसी के ब्लोवर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है।
बालासन के लिए है रे पीछे को तो। बालासन के लिए है पीछे को तो।
सो ये थी Tata Safari 2021, कैसी लगी आपको कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इस वाली video में मैंने अपने हिसाब से सारी चीज़ें लगभग कवर करने की कोशिश करी है। यदि video अच्छा लगा तो video को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा इस वाले चैनल को। मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।